Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. बच्चों, आज इस वीडियो में हम छठी कक्षा हिंदी का एक सैंपल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं। ये केंद्रीय विद्यालय संगठन की वार्षिक परीक्षा का प्रश्न पत्र है। सबसे पहले आपको पठन बोध दिया है, यानी कि ऐसा एक पैराग्राफ जिसे आप पहले भी पढ़ चुके हैं, ये आपकी बुक से है। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तुमने हिंदुस्तान और इंग्लैंड का कुछ हाल इतिहास में पढ़ा है, लेकिन इंग्लैंड केवल एक छोटा सा टापू है और हिंदुस्तान जो एक बहुत बड़ा देश है फिर भी दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है। अगर तुम्हें इस दुनिया का कुछ हाल जानने का शौक है तो तुम्हें सब देशों का और उन सब जातियों का जो इसमें बसी हुई है ध्यान रखना पड़ेगा, केवल उस एक छोटे से देश का नहीं जिसमें तुम पैदा हुई हो। ये संसार पुस्तक है, पाठ का एक पैराग्राफ है। प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, गद्यांश के पाठ और उसके लेखक का नाम लिखिए। सो गद्यांश का पाठ है संसार पुस्तक है, पुस्तक है पाठ, और लेखक है जवाहरलाल नेहरू। नेहरू। आगे हम इतिहास में क्या पढ़ते हैं? हम इतिहास में विभिन्न देशों के अतीत के बारे में पढ़ते हैं। विभिन्न देशों के अतीत के विषय में। हिंदुस्तान या इंग्लैंड पूरी दुनिया की जानकारी क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि वो पूरी दुनिया का केवल एक छोटा सा हिस्सा है। भारत जो कि बहुत बड़ा देश है, लेकिन फिर भी अगर हम पूरी दुनिया से उसको, उसकी तुलना करें तो एक केवल एक छोटा सा हिस्सा है, इसलिए पूरी दुनिया की जानकारी वो नहीं दे सकते हैं। सो कारण है क्योंकि ये दो, क्योंकि ये दोनों ही देश दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है। दुनिया का हाल जानने के लिए किस बात का ध्यान रखना पड़ेगा? दुनिया का हाल जानने के लिए दुनिया के सभी देशों और यहाँ बसी सभी जातियों का ध्यान रखना पड़ेगा। सभी देशों का और उसमें बस, बसी सभी जातियों का। ये आंसर है घ प्रश्न का और ये है ग का। गद्यांश के आधार पर हिंदुस्तान और इंग्लैंड में भौगोलिक अंतर लिखिए। भौगोलिक अंतर यही है कि हिंदुस्तान जो है वो एक बड़ा भूभाग है। हिंदुस्तान काफी एक बड़ा देश है, जबकि इंग्लैंड सिर्फ एक छोटा सा टापू है।
चलिए आगे आते हैं, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये एक पोएम का पार्ट है। पुरते निकसी रघुवीर बधु, धरी धीर दये दये मग में डग दुआ। तो जैसे गांव से निकलती हैं सीता जी रघुवीर वधु, बाहर दो ही कदम रखती है, झलकी भरी भाल कनी जल की पुट सूखी गए मधुराधर वह। तो बहुत उनको पसीना आने लगता है और उनके होंठ जो हैं वो भी कपड़ों की तरह सूख जाते हैं। फिर ये बूझती हैं, तो फिर वो पूछती हैं, चलनो अब केतिक, अभी कितना और चलना पड़ेगा, पर्णकुटी करी हो कित हुए, तुम पर्णकुटी कहाँ पर बनाओगे। पिय की लखी आतुरता, उनकी इस आतुरता को देखकर, इस व्याकुलता को देखकर पिय की अखियां अति चारु चली जल चुआ, जो रामचंद्र जी हैं उनकी आंखों से आंसू आने लगते हैं। ये तुलसीदास जी ने लिखा है, आपके पोएम का नाम है वन के मार्ग में। पहला प्रश्न वही है, कवि और कविता का नाम लिखिए। सो कवि हैं तुलसीदास जी और कविता है वन के मार्ग में। नगर से निकलते ही सीता की क्या दशा हो गई? नगर से निकलते ही कुछ कदम दूर चलते ही सीता जी थक गई, उनके माथे पर पसीना आ गया, पसीना आने लगा और होंठ सूखने लगे लगे। सीता ने राम से क्या पूछा? सीता जी ने क्या पूछा था कि अभी कितनी दूर और चलना है, कितनी दूर और कितनी दूर चलना है और पर्णकुटी कहाँ बनानी है, कहाँ बनानी है। अगला प्रश्न है, राम की आंखों से आंसू क्यों बहने लगे? सीता जी की आतुरता को देखकर, उनकी व्याकुलता को देखकर, व्याकुलता को या फिर उन्हें परेशान होता देखकर को देखकर रामचंद्र जी की आंखों से आंसू बहने लगे। आगे है आतुरता और चारु शब्दों के अर्थ लिखिए। आतुरता अर्थात व्याकुलता और चारु अर्थात सुंदर, सुंदर आंखों से।
आगे है वसंत पुस्तक से, आपकी बुक वसंत से क्वेश्चंस हैं। किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नागराजन के एल्बम के हिट हो जाने के बाद राजप्पा के मन की क्या दशा हुई? आपकी बुक का प्रश्न है, आंसर आपको पता होगा वैसे, बट फिर भी एक बार देख लीजिए। नागराजन के एल्बम के हिट या लोकप्रिय हो जाने के बाद राजप्पा कुढ़ने लगा। उसका विद्यालय जाने का मन ना होता, दोस्तों से भी वह दूर रहने लगा। टिकट संग्रह में भी उसका रुझान पहले जैसा नहीं था, उसको टिकट कलेक्शन का शौक था, वो अब नहीं रहा। वह हर वक्त अपना एल्बम हाथ में लिए बैठा रहता। उसे अपने एल्बम से चिढ़ होने लगी। जो टिकट उसने इतनी मेहनत से एकत्र किए थे, इकट्ठे किए थे, वही उसे अब कूड़ा लगने लगे। दूसरा प्रश्न, प्रथम स्वाधीनता संग्राम में शहीद हुए कुछ वीरों के नाम लिखें। ये झांसी की रानी पाठ से प्रश्न है। सो कुछ नाम थे। रानी लक्ष्मीबाई सबसे पहले तो, लक्ष्मीबाई, ठाकुर कुंवर सिंह, कुंवर सिंह, तात्या टोपे, अजीमुल्लाह खान, खान, अहमद शाह मौलवी, मौलवी आदि। अगला प्रश्न है, जो देखकर भी नहीं देखते पाठ से आपको क्या शिक्षा मिलती है? ये लेसन हेलन केलर का एक ऐसे है जहाँ पर वो बताती हैं कि प्रकृति की कई ऐसी चीज़ें हैं जिनको वो छूने मात्र से ही बहुत खुशी महसूस करती है, काश कि वो उनको देख पाती। और कई ऐसे लोग हैं जिनकी आँखें हैं लेकिन आँखें होने के बाद भी वो बहुत कम देखते हैं, प्रकृति के प्रति असंवेदनशील रहते हैं। मनुष्य जिनके पास जो चीज़ नहीं होती वो उसको पाने की इच्छा रखता है, लेकिन मिली हुई चीज़ को एक साधारण सी चीज़ समझकर उसका उचित प्रयोग नहीं करता। ओके, सो कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि ईश्वर द्वारा दी गई चीज़ों का महत्व समझकर उनका उचित उपयोग करना चाहिए। आगे है, बांस भारत के किन-किन राज्यों में बहुतायत से होता और इसका होता है और इसका उपयोग क्या है?
बांस भारत में अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा इत्यादि भागों के भागों में बांस की बहुतायत होती है। यहाँ पर ये काफ़ी मिलता है। बांस से मकान, चटाई, टोकरी, फर्नीचर, खिलौने, टोपी, जकाई जो कि मछली पकड़ने का जाल होता है तथा सजावट की चीज़ें बनाई जाती हैं। अगला प्रश्न, लोकगीतों की लोक लोकप्रियता के दो प्रमुख कारण लिखिए। लोकगीत इतने फेमस क्यों हैं, इतने लोकप्रिय क्यों हैं? दो कारण जो आपकी बुक में दिए हैं। सबसे पहले तो ये आम जनता के गीत हैं, कि गीत है, कोई भी इन्हें गा सकता है, आसानी से गाए जा सकते हैं। इनमें एक लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी और ताजगी होती है। लचीलापन व ताजगी। अगला प्रश्न, मैं सबसे छोटी हूँ कविता में बच्ची छोटी क्यों बना रह, बनी रहना चाहती है? सो, कविता में बच्ची माँ की गोदी में सोने और माँ का आंचल पकड़कर घूमने के लिए छोटी बना बनी रहना चाहती है। अगला प्रश्न बालराम कथा से है, राम ने चित्रकूट छोड़ने का निर्णय क्यों लिया? तो हमने देखा कि भरत उन्हें अयोध्या वापस लेने के लिए जाते हैं, रामचंद्र जी उन्हें वापस भेज देते हैं और उनके आशीर्वाद के साथ भरत राजकाज संभालने लगते हैं। भरत के वापस जाने के बाद रामचंद्र जी बहुत बेचैन रहने लगते हैं। उसके बाद उन्हें पिता की मृत्यु का भी बहुत दुख था, जिसके कारण वो चित्रकूट छोड़ने का फैसला लेते हैं। सो भरत के अयोध्या वापस जाने के बाद पश्चात श्री रामचंद्र जी उन्हें पिता की मृत्यु का भी गहरा दुख था, जिसके कारण वो जिसके कारण वे चित्रकूट छोड़ने का निर्णय लेते हैं। इसके ऑप्शन में एक और प्रश्न है, सीता ने रावण से राम के पराक्रम के बारे में क्या बताया? सीता जी ने रावण से कहा था कि तुम राम की शक्ति को नहीं जानते, वे तुम्हें केवल अपनी दृष्टि से ही जलाकर राख कर देंगे। सीता जी ने कहा, तेरा अंत राम के हाथों होना निश्चित है। जिसके बाद रावण बहुत चिंतित हो गया था, निश्चित है। और तुम्हारा जितना भी वैभव है वो मेरे सामने अर्थहीन है। चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट is आगे है व्याकरण। सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, सरपंच का क्या अर्थ होता है? सरपंच यानी कि मुखिया, प्रधान। सिंचाई और कटाई में कौन सा प्रत्यय है? आई। दो विशेषण शब्द लिखो, कोई भी, अच्छा, बुरा, सुंदर, सफेद। दो योजक शब्दों के नाम लिखो जो जोड़ते हैं दो अलग-अलग वाक्यों को, और किंतु, परंतु, इसीलिए। जल के दो पर्यायवाची, पानी, नीर, तोय। दिन और दीन शब्द का आ, अंतर स्पष्ट करें। ओके, दिन यानी कि दिवस, डे, और दीन यानी कि गरीब। दिवस, दीन, गरीब। कीमती और अच्छा दोनों के विलो, विलोम शब्द लिखिए। कीमती का होगा बहुत कीम, सस्ता। अच्छा, बुरा। आसान ही है व्याकरण के प्रश्न। मोहन अकेला नहीं खाया, ये कैसा वाक्य है? वैसे तो गलत है, मोहन अकेला नहीं खाता, कुछ ऐसा होना चाहिए था। ये नकारात्मक वाक्य है, नहीं आया है क्योंकि इसमें। पर्वत और रास्ता शब्दों के प्रचलित रूप है। पर्वत जो है ये पर्वत के लिए इस्तेमाल होता है, रास्ता रास्ता। अल्पहार शब्द का संधि विच्छेद करिए, अल्प प्लस आहार, अल्पाहार। आगे रचनात्मक लेखन है, किसी एक प्रश्न का उत्तर लिखिए। पाँच दिनों के अवकाश हेतु अपने विद्यालय के प्राचार्य को एक पत्र लिखिए या फिर बंदर और मगरमच्छ विषय पर लघु कथा लिखिए। तो पहले पाँच दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र देख लेते हैं। सेवा में प्रधानाचार्य जी, केंद्रीय विद्यालय, जो भी नाम है आपके विद्यालय का, नीचे एड्रेस, एक लाइन आपको छोड़ देनी है, उसके नीचे दिनांक आएगी, दिनांक इसी फॉर्मेट में लिखनी है। फिर से एक लाइन छोड़ देंगे, विषय, पाँच दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, जो भी औपचारिक पत्र होते हैं उनमें विषय ज़रूर लिखना है हमें। महोदय, सविनय निवेदन यह है कि मैं कल से बीमार हूँ। अभी क्योंकि यहाँ पर इन्होंने कारण नहीं बताया है कि क्यों आपको चाहिए छुट्टी, और लीव एप्लीकेशन इंग्लिश हिंदी दोनों में ही आप थर्ड क्लास से लिखते हुए आ रहे हैं, तो कुछ भी आप लिख सकते हैं, मुझे शादी में जाना है या फिर कोई और कारण भी।
जिसके लिए डॉक्टर और डॉक्टर ने मुझे पाँच दिन तक आराम करने की सलाह दी है, इसलिए मैं अगले पाँच दिन तक विद्यालय नहीं आ पाऊँगा। अतः आपसे अनुरोध है कि पाँच दिन कैलकुलेट कर लीजिए, मुझे इस तारीख से इस तारीख तक अवकाश देने की कृपा करें। इसके लिए मैं आपका सदा आभारी रहूँगा। आपका आज्ञाकारी छात्र या छात्रा, शिष्य या शिष्या, नीचे आपका नाम और आपकी कक्षा। ओके, अगला प्रश्न। आगे बंदर और मगरमच्छ विषय पर लघु कथा लिखनी है। ये काफ़ी फ़ेमस स्टोरी है, सुनी होगी आपने, पंचतंत्र में पढ़ी भी होगी। पंचतंत्र की कहानियों में जल्दी से एक बार देख लेते हैं, क्योंकि आपको दी गई है सैंपल पेपर में। नदी के किनारे एक जामुन का पेड़ था, उस पर एक बंदर रहता था, वह रोज़ाना जामुन खाता था। नदी में रोज़ाना एक मगरमच्छ नहाने के लिए आता था। वह बंदर को जामुन खाते देखता और सोचता कि काश मैं भी जामुन खा पाता। उसने बंदर से मित्रता कर ली। वह और बंदर रोज़ाना खेलते, बंदर मगरमच्छ को खाने के लिए जामुन देता। मगरमच्छ की एक पत्नी भी थी, वह उसके लिए भी कुछ जामुन ले जाता। एक दिन मगरमच्छ की पत्नी ने मगरमच्छ से कहा कि तुम्हारा दोस्त बंदर जो रोज़ाना जामुन खाता है, वह कितने मीठे होते हैं। जामुन खाने के कारण उसका दिल भी बहुत मीठा होगा, मुझे तुम बंदर का दिल लाकर खाने को दो। मगरमच्छ ने बहुत मना किया, पर उसकी पत्नी नहीं मानी। निराश होकर मगरमच्छ नदी के किनारे आया। उसने बंदर से कहा कि मेरी पत्नी तुमसे मिलना चाहती है। बंदर ने कहा, ठीक है, मैं चलता हूँ। वह मगरमच्छ की पीठ पर बैठ गया। नदी के बीच में मगरमच्छ ने बंदर से कहा कि मेरी पत्नी तुम्हारा दिल खाना चाहती है। बंदर घबरा गया, लेकिन उसने बुद्धि से काम लिया। उसने मगरमच्छ से कहा कि यह तुमने मुझे पहले बताना चाहिए था, मैं तो अपना दिल पेड़ पर ही छोड़ आया हूँ। तुम मुझे पेड़ के पास ले जाओ तो मैं अपना दिल ले आऊँ। मूर्ख मगर, यानी कि मगरमच्छ, बंदर को किनारे ले आया। बंदर उछलकर पेड़ पर चढ़ गया, फिर वह वापस नहीं आया। इस तरह बंदर ने मगरमच्छ से अपनी जान बचाई। ओके, अगला प्रश्न। आगे है वर्तनी। सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। निम्नलिखित शब्द का शुद्ध रूप लिखिए। झांसी वाली, तो मात्रा गलत है सा पर, झांसी वाली। निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखो जो कभी ना मरे, जो कभी ना मरे उसे कहते हैं अमर। सही क्रम में लिखकर अर्थपूर्ण शब्द बनाइए। हा, शा, री, का, शाकाहारी, शाकाहारी। शब्द पूरा कीजिए। ना रिक, नारिक, ओके ब्लैंक यहाँ पर है, नागरिक। प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह उपयुक्त शब्द लिखिए। आशा, निराशा, ये ऑपोजिट वर्ड्स है दोनों ही, तो एक का उल्टा एक का विपरीत क्या होता है? अनेक। जो संबंध आशा का निराशा से है वही एक का अनेक से है। चलिए इसी के साथ ये जो प्रश्न पत्र है कक्षा छः हिंदी का समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much for watching.